हाय गाइस, मेरा नाम है sahil khanna और आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली News है Saudi Arabia की, तो उन्होंने पेट्रोल डॉलर डील को कैंसिल कर दिया है यूएस के साथ में 50 साल के बाद। इसका मतलब क्या है, जो पेट्रोल लेते थे वो यूएस डॉलर की फॉर्म में लेता था यूएस, वो डॉलर देता था और पेट्रोल ले लेता था, जिसके चक्कर में कहीं ना कहीं स्टेबिलिटी मिलती थी यूएस डॉलर को, क्योंकि पूरी दुनिया अगर पेट्रोल के प्राइस की बात कर रही थी तो वो यूएस डॉलर के टर्म्स में बात कर रही थी। अब इस डील को तोड़ा गया है, अब किसके ऊपर काम करेगा अभी क्लियर नहीं है। शायद क्रिप्टो की तरफ भी जा सकते हैं और शायद बाकी करेंसीज के ऊपर भी ये डील कर सकते हैं, चाहे वो चाइना का हो या यूरो हो, येन हो या युआन हो। और अब ये बड़ी News पता है क्यों है? क्योंकि ये शुरुआत है यूएस डॉलर के तोड़ने की। अभी ये यूएस डॉलर और पेट्रोल वाली डील कैंसिल हुई है, हो सकता है फ्यूचर के अंदर भी जो यूएस के डॉलर को एक बेंचमार्क रखा गया है ग्लोबल इकोनॉमीज के अंदर, वो हमको टूटता हुआ और ज़्यादा दिखाई दे स्टेप बाय स्टेप। ये टाइम बताएगा क्या होगा क्या नहीं होगा, पर मुझे लगता है कि ये बस शुरुआत हो रही है एक बड़ी चीज़ की, क्योंकि जितना अगर आप News को लंबे टाइम से फॉलो कर रहे हो, एक साल पहले भी ऐसा हिंट आ रहा था कि भाई यूएस डॉलर अपना डोमिनेंस दिखा रहा है, कोविड के टाइम पे उन्होंने डॉलर प्रिंट करे हैं, उन्होंने ऐसा किया है वैसा किया है। अगर यूएस इकोनॉमी क्रैश करती है तो ग्लोबल इकोनॉमी के ऊपर इंपैक्ट पड़ता है। तो सबके सब चाहते थे कि यूएस की जो हालत बुरी हो रखी है उससे उनकी इकोनॉमी थोड़ी सी बाहर हो जाए। तो ये अच्छा गेम किया है मेरे हिसाब से। अगली खबर Nestle की Maggi की है। तो Nestle के लिए India सबसे बड़ी मार्केट है Maggi की अगर बात करके चले, किटकैट के अंदर नंबर 2 लेवल की मार्केट है। अब इनका प्लान है India के अंदर और भी प्रोडक्ट्स निकालना, जैसे कि कोरियन नूडल्स निकालना और भी अलग-अलग फ्लेवर के अंदर निकालने का ये प्लान कर रहे हैं। ओट्स वाले अभी रिसेंटली उन्होंने निकाले थे, तो देखते हैं Maggi की डायरेक्शन कहाँ जाती है। मुझे लगता है कि Maggi ना कॉलेज स्टूडेंट्स हो गए या फिर पहाड़ वाले इलाके हो गए, वहाँ के लिए बहुत ज़्यादा कॉमन चीज़ होती है। हर एक पहाड़, एक टूरिस्ट प्लेस के ऊपर मैं कहूँगा एक Maggi पॉइंट ज़रूर होता है, जहाँ पे सिर्फ वो Maggi बना के देता है, चाय देता है और मसाला Maggi होती है, प्लेन Maggi होती है। कॉलेज जो कैंपसेस होते हैं वहाँ पर Maggi मिलती है। कॉलेज कैंपस के आसपास कुछ दुकानें होती है जो पॉपुलर होती है, वहाँ Maggi मिलती है। वहाँ से भी बहुत बड़ी सेल्स ड्राइव होती होगी। हाँ, घरों से तो होती ही है, बट मुझे लगता है वो भी एक अच्छे इंपॉर्टेंट सेक्टर्स हैं। अगली खबर Vivo India की है। तो उन्होंने India के अंदर 3000 करोड़ की अपनी इन्वेस्टमेंट करी हुई फैसिलिटी को ओपन कर दिया है। कहा जा रहा है ये जो नया प्लांट है ना, 120 मिलियन डिवाइसेस एनुअली बना पाएगा। ग्रेटर नोएडा के अंदर ये प्लांट बनाया गया है, 170 एकड़ का है। कंपैरिजन के लिए सैमसंग मोबाइल का मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी के आसपास है। तो बड़ी चीज़ है। खबरें अभी निकल के आ रही थी कि भाई Vivo और टाटा का भी कोलैबोरेट हो सकता है, जहां पर टाटा 51% स्टेक ओन करेगा Vivo India के।
अभी पता नहीं, अभी इसके आगे खबर सुनने में नहीं आई है कि कैपिटलाइज हो रही है या फिर नहीं हो रही है। अगली खबर ixigo की है, तो उनकी भाई लिस्टिंग बम्पर ओपनिंग के साथ में हुई है। 78% IPO के बाद में इनके प्राइसेस बढ़ते हुए दिखाई दिए है। इन्वेस्टर्स की बात करके चले, एलिवेशन कैपिटल ने 13x अपना पैसा किया है, पीक एक्सवी ने 8.2x किया है और माइक्रोमैक्स लिमिटेड की बात करके चले तो उन्होंने 10.88x किया है अपने पैसे को। यहाँ पे हम परसेंटेज गेन की बात नहीं करते हैं स्टार्टअप की दुनिया के अंदर कि भाई 20% का 30% का एनुअल रिटर्न मिला है, ये हम बात करते हैं 10x, 5x, 8x, 100x। अगली खबर Bira 91 की है, तो उन्होंने अपना नया फंडिंग राउंड कंप्लीट कर लिया है। 430 मिलियन डॉलर ये रेस कर रहे हैं। अब मजे की बात समझने की कोशिश करो, इन्होंने अभी तक 350 मिलियन डॉलर रेस कर लिया है, जिसमें अभी सीरीज डी राउंड के अंदर उन्होंने 70 मिलियन डॉलर रेस करा था। 17% इनकी रेवेन्यू ग्रोथ दिखाई दे रही है, मतलब अच्छे लेवल पे रेवेन्यू बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। 850 करोड़ का इन्होंने रेवेन्यू किया, बट इन्होंने 446 करोड़ का लॉस भी किया है अगर हम मार्च 2023 की बात करके चले मतलब फाइनेंशियल ईयर की। <laughs> डाइजेस्टेबल बातें नहीं है ना। मुझे पर्सनली कंपनी के ब्रांडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से कंपनी बहुत प्यारी लगती है कि क्या पैकेजिंग पे, क्या स्टोरी टेलिंग पे काम कर रहे हैं, ओवरऑल एकदम कॉन्टिन्यूस ब्रांडिंग है, बट कंपनी लॉस में है और कॉन्स्टेंटली लॉस में है। बट मज़ा तो यही है ना, आजकल लॉस बनाओ उसके बाद भी आपको टेन एक्स फाइव एक्स का रिटर्न मिल जाता है। अगर मैं इंडियन एग्रीकल्चर की बात करके चलूँ तो भाई यहाँ पर कंसर्न्स चल रहे हैं, मानसून के अंदर बारिश कम दिखाई दी है। India के अंदर ओवरऑल 20% लेस रेनफॉल आई है अगर हम 1 जून से कंपेयर करके चले तो। टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा गर्म रह रहा है। अगर हम मानसून की बात करके चले तो जो भी फार्मर्स को पानी चाहिए होता है उसका 70% जो नीड्स होती है वो मानसून से ही फुलफिल होती है। नॉर्थ ईस्ट की अगर बात करके चले तो 20% लेस रेनफॉल वहाँ पर भी दिखाई दी है नॉर्मल से। और नॉर्थ वेस्ट की अगर बात करके चले 68% पानी कम पड़ा है वहाँ पर। ये बड़े नंबर है अगर देखा जाए तो। अभी आप होप पे है कि मानसून अच्छा आ जाए, सब कुछ आ जाए, टाइम बताएगा, और अच्छा आ जाए, बाढ़ वाला ना आ जाए, ठीक है ना। तो ज़्यादा पानी भी अच्छा नहीं होता, कम पानी भी अच्छा नहीं होता। जो जरूरत होती है जिस टाइम पे, उस टाइम पे पानी उतना अच्छा होता है। अगली खबर चाइना की है, तो वहां पर होम प्राइसेस घटते हुए दिखाई दे रहे हैं। फास्टेस्ट पेस से अगर पिछले 10 साल की बात करके चले, 1% से डिक्रीज किया है। अगर इनके होम प्राइसेस की बात करके चले, लोग कहते हैं भाई प्रॉपर्टी के रेट बढ़ते हैं, इन्वेस्ट कर लो, यहाँ पर प्रॉपर्टी के रेट घट रहे हैं। और फिर भी अगर देखा जाए चाइना के अंदर लोग घर ले रहे हैं, रेट घट रहे हैं, सस्ते में मिल रहे होंगे इसलिए ले रहे होंगे।
अभी हमने सुना भी था कि चाइना के अंदर प्रॉपर्टी क्राइसिस आ रहा है, जहाँ पर बहुत सारे प्रॉपर्टीज बन गई है बट कोई वहाँ पर जा नहीं रहा है, तो सप्लाई ज़्यादा है, डिमांड कम है, तो प्राइसेस घटते हुए हमको दिखाई दे रहे हैं। अगली खबर Warren Buffet की है, तो उन्होंने BYD के 1.3 मिलियन शेयर्स और बेच दिए हैं। बेसिकली 6.9% पे उनका स्टेक आ गया है, जो कि पहले 7.2% पे था। इन्होंने 2008 के अंदर इन्वेस्ट किया था BYD के अंदर, मतलब उस टाइम पे ईवी के अंदर ट्रस्ट किया था, उस टाइम पे BYD के अंदर ट्रस्ट किया था। बढ़िया चीज़ है। अब मेरे हिसाब से धीरे धीरे अपने शेयर्स को कम इसलिए भी कर रहे हैं क्योंकि उनको लगता है कि अच्छा रेट आ गया है, और ये चाइना वाला जो पंगा चल रहा है ना, चाइना यूएस वाला, उसके लपेटे में BYD फंसता हुआ दिखाई दे रहा है, मुझे तो दिखाई दे रहा है। अगर मैं चाइना की बात करके चलूँ तो उनकी एक कंपनी है लोटस, उन्होंने एक गाड़ी निकाली है, 15 मिनट में वो 10 से 80% चार्ज हो जाती है, 320 किलोमीटर की रेंज देती है। मतलब एक कॉफ़ी पीने के लिए गए हो और आपकी गाड़ी 320 किलोमीटर चलेगी, बढ़िया चीज़ है अगर देखा जाए तो। नहीं, मुझे लगता है कि ये जो चाइना के अंदर टेक्नोलॉजीज आ रही है ना, वो जल्दी India में भी ट्रांसलेट होती हुई दिखाई देगी और हम शायद देख पाएंगे 700-800 किलोमीटर रेंज वाली ईवी गाड़ियाँ India के अंदर, अंडर अ बजट, मतलब अंडर अ बजट में 10 लाख, 11 लाख, 15 लाख नहीं कह रहा, 30 लाख, 35 लाख की रेंज के अंदर हम 800 किलोमीटर, 700 किलोमीटर रेंज वाली गाड़ियाँ शायद देख पाएंगे और जल्दी शायद। अगली खबर टिकटॉक की है, तो टिकटॉक के अंदर एआई अवतार्स आ गए हैं क्रिएटर्स के लिए, जहां पर क्रिएटर्स अपने एआई अवतार बना सकते हैं और उनसे एड्स और ब्रांडेड कंटेंट्स बनवा सकते हैं। इन्होंने अपना एआई डबिंग टूल भी निकाला है क्रिएटर्स के लिए, जो कि अलग अलग लैंग्वेजेस के अंदर आपकी जो बोला हुआ है आपने उसको ट्रांसलेट कर देगा और उसको डब भी कर देगा, जो कि एक अच्छी चीज़ है। यूट्यूब ने फीचर निकाल रखा है डबिंग का, जो कि कम लोगों के पास में आया। मैं तो कब से तरस रहा हूँ उस फीचर के लिए, मजाक नहीं कर रहा, क्योंकि मुझे लगता है जो मेरा sahil khanna वाला चैनल है उसके अंदर मेरे पास में कंटेंट है जो कि ग्लोबली जा सकता है, और मेरे को नया चैनल बनाने का कुछ सेंस नहीं लग रहा था, क्योंकि मेरे को यूट्यूब मैनेजर ने बोला था कि आपको डबिंग का ऑप्शन दिलवा देंगे हम, अभी तक नहीं आया है। पहले कहा गया था जनवरी तक आ जाएगा, फिर उसके बाद कहा था फेब मार्च तक मान के चलो सबके बाद रोल आउट हो जाएगा, अभी तक मेरे पास नहीं हुआ है, क्योंकि मुझे लगता है कि मेरे लिए वो बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। और हम एआई का यूज़ करते हैं तो मैं तो रातों रात अपनी सारी बड़ी बड़ी मेजर सीरीज़ को अलग अलग लैंग्वेजेस में डब कर दूंगा, और वो भी मेरी वॉइस लग रही होगी आपको। तो टिकटॉक तो ओरिजिनल सबको दे रहा है भाई, इंटरनली दे रहा है डब करने का ऑप्शन। गूगल वालों, यूट्यूब वालों, तुम एटलीस्ट फीचर सबको दे दो। एवी टेस्टिंग अभी सुनने में आया था और अभी निकाल दिया गया है, और अच्छी चीज़ है। हमने कल के एक्सपेरिमेंट की बात करके चले तो हमने दो थंबनेल्स के ऊपर टेस्ट किया था News को, जहाँ पर दोनों <laughs> सेम परफॉर्म कर रहे हैं, ऑलमोस्ट सेम परफॉर्म कर रहे हैं अगर थंबनेल्स देखा जाए तो। तो this means उतना फर्क नहीं पड़ा है। आज हम थोड़ा और एक्सपेरिमेंट करेंगे इस News के ऊपर, जहाँ पर एक के अंदर रखेंगे मेरी फोटो जो हमारा स्टैंडर्ड थंबनेल होता था, एक के अंदर हम कुछ और रखेंगे और एक के अंदर मेरे को बिल्कुल हटा देंगे।
फिर टेस्ट करके देखते हैं कि कितना इंपैक्ट पड़ता है, कितना इंपैक्ट नहीं पड़ता है। अब टिकटॉक वाली केस की अगर बात करके चले तो भाई टिकटॉक में जो हॉलीवुड क्रिएटर्स है ना, वो डर रहे हैं, उनको लग रहा है कि भाई उनका एआई क्लोन बन जाएगा, कोई मिसयूज कर पाएगा। बट अथॉरिटी टिकटॉक ने दी है, ऐसा टिकटॉक का कहना है, मेरे ने तो भाई टिकटॉक यूज़ नहीं किया क्योंकि India में नहीं चलता, कि आप उस रोल को बंद कर सकते हो कि कोई आपका अवतार यूज़ ना कर पाए कहीं पे भी। अगली खबर यूएस से है, तो यूएस गवर्नमेंट ने Adobe को सू करने का प्लान किया है हिडन एक्सपेंसेस फीस के चक्कर में, जहां पर अगर आपने उनकी साल की सब्सक्रिप्शन ले रखी है, बीच में अगर आप कैंसिल करते हो तो वो कहते हैं भाई बीच में कैंसिल कर रहे हो, फाइन लगाएंगे हम, उसका एक्स्ट्रा पैसा लेंगे इसके चक्कर में। बाकी उन्होंने जो अपना can-, subscription cancellation का प्रोसेस है उसको बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स कर रखा है, ये भी एक एलिगेशन उन पर लगाया गया है। अगली खबर McDonald's की है, तो भाई McDonald's अपने एआई ड्राइव थ्रू एक्सपेरिमेंट को शट डाउन कर रहा है। बेसिकली था क्या यहाँ पर, एआई के थ्रू आपको ऑर्डर मिल जाएगा, बेसिकली ऑडियो के ऊपर था, वॉइस के ऊपर कि बोल दो मेरे को ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, और वो आपको ऑर्डर दे देगा। उसके बाद में टिकटॉक के ऊपर बहुत सारे लोगों ने कंप्लेन किया कि भाई मैंने ऑर्डर कुछ किया था और मेरे पास में ऑर्डर कुछ और आया है, और उसके बाद में शायद ये फीचर को हटा रहे हैं। बट इनका प्लान ये है कि इसको दोबारा से रिवाइव किया जाएगा। ये जो टेक्नोलॉजी है उन्होंने अपने 100 लोकेशंस के ऊपर टेस्ट करके देखी थी और ये सक्सेसफुल नहीं रही है अगर देखा जाए तो। 2019 के अंदर इन्होंने एक कंपनी को भी एक्वायर किया था जहां से AI based voice solution customer service का यूज करना चाहते थे। उसके बाद वो टेक्नोलॉजी McDonald's टेक लैब के अंदर इंटीग्रेट हुई, जिसको आईबीएम को बेच दिया गया 2021 के अंदर, ताकि वो अपनी एआई पावर टेक्नोलॉजी को और इम्प्रूव कर पाए। अभी McDonald's का बिलीव है कि आईबीएम इस टेक्नोलॉजी के साथ भी अच्छा काम करेगा, इसको और बेहतर करेगा और फिर McDonald's को ढंग से इंटीग्रेट कर पाएगा। मुझे लगता है कि शायद उतना कॉम्प्लेक्स भी नहीं था, चैट जीपीटी शायद ये चीज़ सॉल्व कर सकता है अभी के टाइम पे। बाकी अगर यूएस की बात करके चले तो जो मेजर रेस्टोरेंट्स हैं वहाँ पर, जैसे कि डंकिन हो गया, टैको जोन्स हो गया, डोमिनोज हो गया, स्टारबक्स हो गया, केएफसी हो गया, वेंडीज हो गया, ये सब के सब एआई कस्टमर सर्विस के ऊपर फोकस करने का प्लान कर रहे हैं। अब बाकी अगर मैं एआई की बात करके चलूँ तो एआई और भी चीज़ों में मदद कर रहा है। जैसे अगर हम लॉजिस्टिक्स की बात करके चले, शिपिंग की ग्लोबली 47 मिलियन टन्स का एमिशन कट कर सकता है एआई। अगर हम शिपिंग इंडस्ट्री की बात करके चले सालाना, और कैसे करेगा एआई के थ्रू स्मार्ट रूट्स बना के, ताकि शिप्स आराम से निकल पाए, टकराए ना और बहुत सारी चीज़ें बच पाए, जो कि एक अच्छी चीज़ है अगर देखा जाए तो। अगर हम शिपिंग इंडस्ट्री की बात करके चले तो 90% जो ग्लोबल ट्रेड होता है वो इन्हीं से होता है, और 3% जो दुनिया का कार्बन एमिशन है वो भी यही करते हैं। तो अगर एआई यहाँ पर मदद कर सकता है तो मेरे हिसाब से एक अच्छी चीज़ है।
कॉस्ट कितनी लगेगी सवाल ये भी निकल के आता है। अगली खबर Gemini की है, तो Gemini ने India के अंदर नई नौ लैंग्वेजेस का सपोर्ट निकाल दिया है, जैसे कि हिंदी, बंगाली, गुजराती, कन्नड़ा, मलयालम, मराठी, तमिल, तेलुगु और उर्दू। तो अच्छी चीज़ है भाई Gemini के लिए अगर देखा जाए तो। आप यूज़ करते हो या फिर नहीं करते, कौन सा एआई चैटबॉट टूल यूज़ करते हो नीचे कमेंट सेक्शन में बताना, नहीं करते तो वो भी बताना। अगली खबर India के अगर Rents की बात करके चले तो वो बढ़ते हुए दिखाई दिए 64% से पिछले पाँच साल के अंदर। डेटा के हिसाब से अगर बात करके चले, एनसीआर के अंदर नोएडा सेक्टर 150 में 63% का रेंट का राइज दिखाई दिया है। साढ़े पंद्रह हजार रुपये से जो 2019 में था वो पच्चीस हजार रुपये तक पहुंच गया रेंट। अगर मुंबई के चेंबूर की बात करके चले तो वहां पर 41% से ज्यादा का राइज दिखाई दिया है, जो कि 45,000 रेंट था, 63,500 वहां पर रेंट हो गया है। और इसका रीजन क्या है? शायद फाइनेंशियल एजुकेशन लोगों को समझ में आ गया है कि रेंट लेना इज अ बेटर चीज प्रॉपर्टी खरीदने से, जिसके चक्कर में रेंट की डिमांड बढ़ रही है और प्राइसेस बढ़ रहे हैं। कमेंट सेक्शन में बताओ क्या आपको लगता है ये लॉजिक हो सकता है। अगली खबर एक्स की है, तो एक्स भाई न्यूज सोर्स की अगर बात करके चले अपना ग्रिप हो रहा है। Elon Musk ने बोला था एक्स भाई सबसे बढ़िया ऑथेंटिक प्लेटफॉर्म है। अगर हम न्यूज सोर्स की बात करके चले, मतलब न्यूज सबसे ऑथेंटिक वहीं आती है, बट लोग ऐसा नहीं मानते हैं। इंटरनेशनल सर्वे किया गया, लोग टिकटॉक पे ज़्यादा भरोसा करते हैं न्यूज़ पॉइंट ऑफ व्यू से। मुझे लगता है कि ट्विटर के ऊपर टॉक्सिक न्यूज़ भी बहुत ज़्यादा आती है। न्यूज़ सोर्स हमेशा से ट्विटर था, मतलब एक्स एक्स ट्विटर हमेशा से था। एक्स बनने के बाद में मुझे लगा था चीज़ें चेंज होती हुई दिखाई देगी, जो टॉक्सिक चीज़ें हैं ट्विटर के ऊपर वो कम होगी, बट ऐसा दिखाई नहीं दिया। और ये हो सकता है शायद इलेक्शन पीरियड था, इस चक्कर में टॉक्सिसिटी ज़्यादा थी। अब let's see, दो तीन महीने बाद देखते हैं कि क्या होता है, टॉक्सिसिटी कम होती है ज़्यादा होती है, फिर बताऊंगा। क्योंकि टॉक्सिसिटी से ना फेक न्यूज़ जनरेट होती है, लोग लोगों से चिढ़ते हैं या लोग नेगेटिव पीआर दूसरों की करने की कोशिश करते हैं, जिस चक्कर में ऐसा होता है। खुद नहीं बढ़ सकते तो दूसरों की टांग खींचो ना, तो यही मजा है। बाकी अगर हम मार्केट की बात करके चले तो मार्केट का हालात देख सकते हैं, कौन रहा ऊपर कौन रहा नीचे। और इसी के साथ आज की बिजनेस खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मजा होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज़, गुड मॉर्निंग, आफ्टरनून, जब भी वीडियो देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।